जय माता दी। आप सबका स्वागत है आज के इस वीडियो में, जहां पर आपके लिए चैत्र नवरात्रि के प्रारंभ से पहले मैं आपको माँ का संदेश देना चाहती हूँ। आप किस पूजा को करें ताकि माँ की जो आराधना है वो करके आप अपनी विश को पूरा कर सकें। आज ये संदेश आपके लिए ख़ास तौर पर मैं लेकर आई हूँ ताकि आप इस वीडियो को देखकर आप वही मन्नत मांगें जो पूरी हो सके। हम हर रोज़ कोई ना कोई नई कामना, नई मन्नत, नई उद्देश्य से पूजा करते हैं। हम हमेशा एक मंतव्य से, एक उद्देश्य से पूजा करने बैठते हैं ताकि हमारी पूजा पूरी हो, संपन्न हो और वो चीज़ें हमें मिलें जो हम पाना चाहते हैं। हमेशा ये ज़रूरी नहीं होता कि हमारी मन्नत पूरी हो, हमारी जो भी अपेक्षाएं हैं वो पूरी हों और इच्छाएं पूरी हों। पर आज मैं ये संदेश ख़ास तौर पर आपके लिए लेकर आई हूँ कि इस नवरात्रि में आप क्या ऐसा मांगे जो पूरा हो सके, क्या ऐसा विश करें जो पूरा हो सके। तो आज की ये रीडिंग आपके लिए बहुत डिफरेंट और ख़ास होने वाली है। माँ का संदेश मैं आपके तक पहुँचाना चाहती हूँ कि उनकी ऊर्जा आप तक किस प्रकार से पहुँच सकती है, वो आपकी किस बात को पूरा कर सकती हैं, क्योंकि माँ ये जानती हैं कि आपके लिए क्या सही है, क्या गलत है, उनको अपने बच्चों को क्या देना है, क्या नहीं देना। देखिए, हम जब छोटे होते हैं तब हमारी माँ को ये पता होता है कि हमें कितना खाना खाना है, कितना दूध पीना है। हम अपने आप कुछ भी नहीं कर सकते, पर हमारी माँ ये सब जानती है। तो इसी प्रकार से दुर्गा माँ भी सब जानती है कि उसके बच्चे को क्या चाहिए और उसे कितना देना है। दुर्गा माँ सब जानती है, वो जानती है कि कौन सी इच्छा पूरी करने से आप खुश हो सकते हैं और कौन सी इच्छा पूरी करने से आपके फ्यूचर में, आपके भविष्य में इसका गलत प्रभाव आपके ऊपर हो सकता है। तो वो सब जानती हैं। तो आज की इस वीडियो में एक डिफरेंट सी रीडिंग मैं लेकर आई हूँ, जिसमें आपको मैं संदेश दूंगी कि आपको ये विशेज़ उनसे मांगनी चाहिए ताकि आपकी वो विशेज़ पूरी हो सकें और इन नवरात्रों में आप ज़्यादा से ज़्यादा माँ की ऊर्जा को ग्रहण कर सकें। आपकी कौन सी इच्छा पूरी करने के लिए माँ इन नवरात्रों में, इन चैत्र नवरात्रों में आपके घर आने वाली हैं। तो आज इस रीडिंग को हम देखने वाले हैं। तो आपको कुछ और मांगने की ज़रूरत नहीं, ये विशेज़ आप मांगें जो यहाँ पर आज मैं बताऊंगी तो वो ज़रूर पूरी हो सकती हैं, क्योंकि ये जो एनर्जीज निकल कर आई हैं वो खुद माँ ने आपके लिए भेजी हैं, ये मैसेज माँ ने आपके लिए भेजा है। तो चलिए वन बाय वन इसको देखते हैं।
इस वीडियो को शुरू करने से पहले, रीडिंग को शुरू करने से पहले कोर्स डिटेल्स आपसे शेयर करना चाहती हूँ। अगर आप टैरो सीखना चाहते हैं तो आपके लिए कोर्स फिर से शुरू किया जा रहा है। अगर आप इसे सीखना चाहें तो नंबर स्क्रीन के ऊपर है, आप इस नंबर पर व्हाट्सएप करके इसकी डिटेल ले सकते हैं। टैरो एक बहुत इंट्यूटिव साइंस है। जब आप इसे सीखते हैं तो आप रीडिंग कर सकते हैं किसी के लिए, आप रीडिंग कर सकते हैं खुद के लिए, आप रीडिंग कर सकते हैं अपने अपनों के लिए।
जिस तरह से आज माँ का संदेश हम यहाँ पर देखने वाले हैं, बिल्कुल उसी तरह से टैरो उस समय पर आपकी मदद करते हैं जब आपकी मदद के लिए कोई नहीं आता। टैरो उस समय पर आपके गुरु बन सकते हैं, आपके गाइड बन सकते हैं, आपके मेंटोर बन सकते हैं जब आप कहीं फंसे हुए हैं। तो आप भी इस विधा को सीखकर अपने जीवन को सरल बना सकते हैं, सिंपल बना सकते हैं, अच्छी तरह से लक्ष्य निर्धारित करके बहुत ऊपर तक आगे तक बढ़ सकते हैं, अपने कदम आगे रख सकते हैं बिना किसी डर के, बिना किसी भय के, बिना किसी आप द्वेष के। ये जो साइंस है, ये जो विधा है, वो इतनी खूबसूरत है कि आपको जीने का एक अलग रास्ता दिखाती है। तो आप भी इसे ज़रूर सीखें। इसके लिए बस आपको इस नंबर पर व्हाट्सएप करना है और इसकी डिटेल लेनी है। तो चलिए आज की रीडिंग को स्टार्ट करते हैं। देवी माँ का क्या संदेश है आपके लिए, आपको उनसे क्या मांगना चाहिए जो पूरा हो सकता है। आप देवी माँ के सामने जब बैठते हैं तो क्या मन्नत मांगें जिससे आपकी मन्नत पूरी हो जाए और आपको माँ का आशीर्वाद भी साथ में मिले। तो माँ क्या संदेश देना चाहती हैं आपको, क्या कहना चाहती हैं, वो आपके लिए इस धरती पर क्यों आने वाली हैं। हर किसी की अपनी ऊर्जा होती है, हर किसी की अपनी एनर्जी होती है, उसके अनुसार वो कार्य करता है। भगवान ने हमें इतनी समझ दी है
कि हम अपनी ऊर्जा का सही तरीके से इस्तेमाल कर पाएँ। अगर हम उसे सही तरीके से इस्तेमाल नहीं करते तो फिर हमें ज़रूरत पड़ती है गाइडेंस की, फिर हमें ज़रूरत पड़ती है काउंसलिंग की, एडवाइस की। तो आज की ये रीडिंग जो है पाइल नंबर वन मैं आपके लिए अब करने वाली हूँ। तो इसलिए आप इसे गाइडेंस समझें, एडवाइस समझें या आप इसे काउंसलिंग समझें, ताकि आपके लिए ये जो स्थिति है वो आपके जीवन को परिवर्तित कर सके।
माँ आपकी कौन सी विश पूरी करने आ रही हैं, इसके लिए मैं आपसे ये कहना चाहती हूँ कि अगर आप किसी भी तरह के स्ट्रेस में हैं, किसी भी तरह के आप मुश्किल में हैं, आपको लगता है कि जीवन बहुत कठिन है, तो माँ ये स्थिति आपकी दूर करने के लिए आ रही हैं। आपको ये नहीं समझना है कि जीवन कठिन है, जीवन आपके लिए कठिन नहीं होने वाला। आगे आने वाला आपका फ्यूचर बहुत ब्राइट है। आपको इसके लिए माँ गाइड करेंगी। माँ आपके दुखों को दूर करने के लिए आ रही हैं। माँ आपको ये संदेश देने के लिए आ रही हैं कि किसी भी दुख से कभी घबराएं मत, कभी भी किसी भी परेशानी में परेशान मत हो। आपके पास जब जीवन में बहुत सारी चॉइसेस होंगी तब आपको सही चॉइस करने का मौका माँ देंगी। वो आपको इतनी बुद्धि देंगी, इतनी क्षमता देंगी कि आप सही का साथ दे पाएँ, सही आप चूज़ कर पाएँ। जब भी आप रिश्तों में कहीं अटके हुए हैं, जब भी आपको लगता है कि सही फैसला आप नहीं कर पा रहे, बस एक बार उसे याद कर लें, वो आपकी मदद करने ज़रूर आएंगी।
अगर आपको लगता है कि आप दो चीज़ों में फंसे हुए हैं, अगर आपको लगता है कि आप फैसला नहीं कर पा रहे क्या सही है क्या गलत है, बस वहाँ पर एक बार माँ को याद कर लें, वो आपकी मदद के लिए ज़रूर आएंगी। क्वीन ऑफ वॉन्ड्स यहाँ पर कहता है कि जो भी चीज़ें आपको लगता था कि बहुत मुश्किल हैं, उसे आसान करने के लिए आपकी ज़िंदगी में माँ ज़रूर आएंगी और जब भी आप उन्हें बुलाएंगे वो तभी आएंगी। बस आपको उनको प्यार के साथ, मोहब्बत के साथ मुश्किलों को दूर करने के लिए आवाज़ देने की ज़रूरत है। वो आपके आसपास ही आपको नज़र आने वाली हैं। ये विश वो आपकी ज़रूर पूरी करने वाली हैं अगर आप माँ से मांगते हैं। वो आपको बल दे सकती हैं, बुद्धि दे सकती हैं, विद्या दे सकती हैं, पर अगर आप उनसे गलत मांगेंगे तो वो कभी नहीं देंगी। आपके दुख दूर कर सकती हैं, आपको समझ दे सकती हैं, आपको उठने का हौसला दे सकती हैं, पर उठना आपको खुद है, क्योंकि भगवान भी, देवी भी तभी मदद करती हैं, वो भी अपनी ऊर्जा आपको तभी प्रदान करती हैं जब आप वो क्षमता रखते हैं। वो भी ये देखती हैं कि क्या उनके बच्चे ये क्षमता रखते हैं कि उन्हें मैं अपनी ऊर्जा प्रदान कर सकूं। तो इसके लिए आपको तैयार रहना है, इसके लिए आपको माँ की आराधना करनी है, पूजा करनी है। जब आप कुछ भी मांगते हैं तो आप में इतनी पोटेंशियल होनी चाहिए कि आप मांग सकें। जब आप कहीं काम करते हैं तो आप अपनी सैलरी उसी के अकॉर्डिंग मांगते हैं जितनी आपकी पोटेंशियल होती है। आप ये नहीं कह सकते कि आप मुझे ज़्यादा से ज़्यादा दे दो और मैं कुछ नहीं करूँगा, तो ये पॉसिबल नहीं होता है। तो एनर्जीज़ भी तभी अपना काम करती हैं जब आप में पोटेंशियल होती है। तो मांगने की इच्छा आपकी है, पाने की इच्छा आपकी है, तो आपको बैठकर उसी तरीके से मांगना चाहिए। आपको बैठकर माँ से बात करनी चाहिए, उनकी ऊर्जा को ग्रहण करना चाहिए, उनकी पूजा अर्चना करनी चाहिए, आराधना करनी चाहिए। आपके पास माँ ज़रूर आएंगी, आपकी इच्छाओं को ज़रूर पूरा करेंगी। यहाँ पर मैंने आपको बताया है कि आपके रिश्तों से संबंधित कोई इच्छा है, अगर आपकी खुद को बहुत पावरफुल करने की इच्छा है, शक्ति माँ से मांगने की इच्छा है, तो आपको शक्ति ज़रूर मिलेगी। आपको आगे बढ़ने के लिए माँ प्रेरित ज़रूर करेंगी।
हम जब माँ के आगे बैठते हैं, देवी माँ से कुछ भी मांगते हैं, तब हम उनसे कहते हैं हमें धन दे दो, दौलत दे दो, हमें पैसा दे दो, हमें ये दे दो, हमें वो दे दो। पर अगर हम उससे वो मांगें जो वो दे सकती हैं, अगर हम उससे वो मांगें जो वो देने के लिए हमें तैयार बैठी हैं, तो कितनी जल्दी हमारी विशेष पूरी होती है ये हमें भी अंदाज़ा नहीं होता। अगर हम उनसे कहें कि माँ हमें ये समझ दे दो कि हम किस तरह से धन कमा सकते हैं, माँ हमें ये बुद्धि दे दो कि किस तरह से हम आगे बढ़ सकते हैं, माँ हमें बल दे दो जिससे हम दुनिया का सामना कर सकते हैं, तो आप देखेंगे कितनी जल्दी आपकी विशेष पूरी होती हैं। तो माँ से मांगने का तरीका आज मैंने आपको बता दिया, क्योंकि अगर आप सही तरीके से मांगते हैं तो आपकी डिमांड्स क्यों नहीं पूरी हो सकती।
आपको वो क्यों नहीं मिल सकता जो आपने बहुत सही तरीके से मांगा है। तो माँ उस बच्चे की आवाज़ ज़रूर सुनती हैं जो बच्चा बहुत सही तरीके से माँ से डिमांड करता है, माँ से माँगता है। अपनी इच्छाओं की पूर्ति हम क्यों नहीं कर सकते, हमें ये समझने की ज़रूरत होती है। शायद हम गलत तरीके से मांग रखते हैं, शायद हम गलत तरीके से अपनी विशेज़ को पूरा करना चाहते हैं, शायद हम शॉर्टकट्स लेना चाहते हैं। तो यहाँ पर शॉर्टकट नहीं लें, आप अपनी शक्ति को बढ़ाने के लिए प्रार्थना करें, आप अपने बल को बढ़ाने के लिए, बुद्धि को बढ़ाने के लिए प्रार्थना करें, आपकी इच्छाएँ ज़रूर पूरी होंगी और माँ आपकी इच्छाओं को ज़रूर पूरा करेंगी। पोटेंशियल आप में आ जाएगी, आप में बल, बुद्धि, विद्या आ जाएगी, शक्ति आ जाएगी, सोचने की, समझने की परख आ जाएगी। आप ज़िंदगी में क्या नहीं कर सकते। तो ये थी पाइल नंबर वन आपके लिए रीडिंग। बहुत छोटी सी रीडिंग मैं लेकर आई हूँ ताकि माँ का संदेश आप तक पहुँचा सकूँ कि आपको क्या मांगना चाहिए जिससे आप अपनी विशेज़ को पूरा कर सकें। आज के लिए इतना ही। वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक कर दें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलें ताकि ऐसी ही ब्यूटीफुल रीडिंग्स आपके साथ मैं शेयर कर सकूँ और देवी माँ का संदेश आप तक पहुँचा सकूँ। आपका इसे देखने के लिए धन्यवाद। अब मैं बात करने वाली हूँ नंबर टू पायल की। पायल नंबर टू, अगर आपने माँ की इस तस्वीर को चुना है तो ये रीडिंग अब आपकी होने वाली है। माँ आपकी कौन सी विश पूरी करने वाली हैं, माँ आपको कौन सा आशीर्वाद दे सकती हैं, क्या मांगना चाहिए आपको जिससे आपकी विशेज़ जल्दी पूरी हों। आपके लिए आज का ये संदेश खास हो सकता है। कौन सी विशेज़ इन नवरात्रों में आपको माँ से मांगनी चाहिए ताकि वो जल्द से जल्द पूरी हों। तो आज के टॉपिक के अनुसार मैं रीडिंग करने वाली हूँ। आँखें बंद करें, माँ को याद करें, अपने आगे इमेजिन करें और उनके साथ बहुत अच्छे से कनेक्टेड हो जाएं। कितने अच्छे से रीडिंग रेजोनेट होगी ये आप मुझे बाद में कमेंट करके बता सकते हैं। आपके लिए ये संदेश खास हो सकता है ताकि ज़िंदगी में आपको वो हर चीज़ मिल सके जो आप पा सकते हैं, जो आप अचीव कर सकते हैं। तो आज का संदेश आपके लिए है, बहुत ब्यूटीफुल रीडिंग होने वाली है। माँ से कनेक्शन आप फील करें और उसके बाद इस रीडिंग को महसूस करें। पाइल नंबर टू, आप बहुत स्पिरिचुअल हैं, बहुत स्पिरिचुअल इंसान हैं, बहुत प्यारे इंसान हैं। क्या पाना चाहते हैं आप? माँ आपसे पूछने के लिए आएंगी। इस बार जो विशेज़ आप करने वाले हो वो विशेज़ पूरी होंगी। माँ आपके साथ न्याय करने के लिए आ रही हैं, वो आपके साथ प्यार करने के लिए आ रही हैं। अपने बच्चे के लिए माँ हमेशा उसका साथ देने के लिए आ रही हैं। यहाँ पर रिवर्स है नाइन ऑफ स्वॉर्ड का कार्ड जो बताता है कि वो आपके दुख को दूर करने के लिए आ रही हैं। आप कोई इमोशनल प्रार्थना करते हैं माँ से, भावनात्मक रूप से माँ के साथ जुड़ते हैं, तो वो आपके लिए साफ-साफ तौर पर आपको महसूस करा देंगी कि वो आपके आसपास हैं। आपको उनकी एनर्जीज़ को महसूस करना आ जाएगा। जब भी आप उनके पास पूजा के लिए बैठेंगे आपको ऐसा महसूस होगा कि आप तो उनके पास ही बैठे हैं। बहुत पेशेंस के साथ, बहुत बैलेंस के साथ अगर आप पूजा करते हैं तो आप क्या अचीव नहीं कर सकते। मैं ये सोच रही हूँ आपके लिए। आपके लिए बहुत ब्यूटीफुल कार्ड्स आए हैं जो कहते हैं कि माँ की ऊर्जा आपके आसपास बहुत आराम से मुझे नज़र आ रही है। माँ आपकी हर विश को पूरा करने के लिए तैयार हैं, बस आपको मांगने भर की देरी है।
बैठें उनके सानिध्य में, उनके पास और पूजा करें, अर्चना करें, वो आपकी हर विश को पूरा करेंगी। जो भी आप डिमांड करते हैं उनसे, जो भी आप विश मांगते हैं, आप परिवार की विश मांगें, आप अपने काम के लिए विश करें, आप अपने लिए हेल्थ के लिए विश करें, स्वास्थ्य के लिए मांगें कि आपका स्वास्थ्य अच्छा हो। तो हर तरह से डिवाइन एनर्जीज़ आपके आसपास हैं। बहुत प्यारी यहाँ पर मुझे एनर्जीज़ नज़र आ रही हैं, आप भी देख सकते हो। टेम्परेंस में भी एंजल है, द लवर कार्ड में भी एंजल है, जजमेंट में भी एंजल है। तो बहुत सारी एंजल्स यहाँ पर माँ दुर्गा के रूप में मुझे नज़र आ रही हैं। इन दिनों को आप बिल्कुल भी किसी भी तरह से कम मत समझें। बहुत ही ऊर्जा भरे दिन होते हैं नवरात्रि के, जब आप माँ के सामने बैठकर अपनी कोई विश मांगते हैं। तो साधारण सा मैसेज समझकर वीडियो को स्किप मत करें। आपके लिए ये जो मैसेज है बहुत बड़ा मैसेज हो सकता है। माँ आपके दुखों को, आपके दर्द को, आपको हील करने के लिए इस धरती पर आ रही हैं। आपको अपनी स्पेसिफिक ऊर्जा देने के लिए माँ इस धरती पर आ रही हैं। तो इस ऊर्जा को ग्रहण करें। आप ये मत समझें कि नवरात्रि है, आएंगे चले जाएंगे दिन। इन दिनों को जितना ऊर्जा के अनुसार आप इस्तेमाल कर पाएंगे, जितना आप ये सोचकर इन्हें ग्रहण कर पाएंगे कि ये ऊर्जा आपको फिर कभी नहीं मिलेगी, उतना ज़्यादा एनर्जेटिक आप हो जाएंगे। आप अगर कुछ भी माँ से मांगना चाहते हैं तो ट्रेडिशनल तरीके से अपने घर के रीति रिवाजों के अनुसार आप पूजा करें, बैठें, दिया जलाएं, अपने घर के अनुसार आप व्रत करें, पूजा पाठ करें, तो आप देखिए कितना अच्छा कनेक्शन आपका माँ से होता है और किस तरह से आप इस ऊर्जा को महसूस कर पाते हैं। तो पाइल नंबर टू ये ख़ास तौर पर आपके लिए मैं कह रही हूँ, क्योंकि यहाँ पर मुझे बहुत ज़्यादा नज़र आ रहा है कि आप किसी ना किसी समय पर इन नौ दिनों में माँ का एहसास ज़रूर कर पाएंगे। आप माँ को ज़रूर ऐसा महसूस कर पाएंगे कि वो आपके आसपास हैं, उनकी एनर्जी आपको ज़रूर देखने को मिलेगी किसी अच्छे संकेत के रूप में, किसी सिंबल के रूप में, एंजलिक नंबर्स के रूप में या किसी भी रूप में आपको महसूस होगा, आपको लगेगा कि वो आपके आसपास हैं। तो आप मुझे मैसेज करके ज़रूर बताना कि क्या वाकई में आपको लग रहा है कि वो डिवाइन एनर्जीज आपके आसपास हैं, वो हीलिंग्स आपके आसपास हैं, जिसे आप एक्सेप्ट करना चाहते हैं, जिसे आप पाना चाहते हैं। तो ज़रूर पाएँ माँ की उस ऊर्जा को, क्योंकि पूरा साल आपके लिए ये काम करेंगी। पूरा साल आप उसे ग्रहण करके बहुत अच्छा फील करेंगे, समृद्ध फील करेंगे
और ऐसा महसूस करेंगे जैसे आप हर उस चीज़ को पूरा कर सकते हैं जिसके लिए माँ ने आपको आशीर्वाद दिया है। तो पूरा साल आपको माँ की इस ऊर्जा को अपने साथ रखना है। यहाँ पर डिवाइन हीलिंग साफ-साफ ये कह रही हैं, ये कार्ड्स बता रहे हैं कि माँ आपके लिए इस धरती पर मौजूद रहने वाली है। पूरा साल आपका बहुत अच्छा जाने वाला है, आपको आशीर्वाद मिलने वाला है, गॉड ग्रेस मिलने वाली है। यहाँ पर आपके लिए है ten of pentacle, temperance, hierophant, the lovers और इसके साथ है जजमेंट की एनर्जी, पेज ऑफ कप्स की एनर्जी। बहुत खूबसूरत वाइब्स यहाँ पर मुझे नज़र आ रही हैं, इसलिए बार-बार ये मैं आपको रिपीट कर रही हूँ कि आप इसे भूलें मत, क्योंकि यहाँ पर स्टेबिलिटी मिलने वाली है, ज़िंदगी में स्थिरता आने वाली है। आप अगर अपने Soulmate से, अपने ट्विन से मिलना चाहते हैं तो ये भी आशीर्वाद माँ आपको देने वाली हैं। तो आप किसी बड़ी जगह पर कुछ अचीव करना चाहते हो, कुछ पद प्रतिष्ठा पाना चाहते हो, आप एजुकेशन लेना चाहते हो, कोई भी विश आप माँ से मांग सकते हो, वो आपकी हर विश को पूरा करेंगी। इस बार मुझे लगता है कि पाइल नंबर टू आपकी जो भी विश आप करेंगे ज़रूर पूरी होगी। जजमेंट यहाँ पर दिखाता है कि हीलिंग आपको मिलेगी। अगर आप किसी डिवाइन हीलिंग को लेना चाहते हैं, मैनिफेस्ट करना चाहते हैं या आप स्पिरिचुअल जर्नी पर हैं तो वहाँ पर भी आपको काफ़ी ऊंचाइयाँ मिलने वाली हैं। आपको ज़िंदगी में कोई ऐसा दुख नहीं है जो माँ आपकी मदद ना करें, आकर आपके दुख को दूर ना करें, वो आपके दुखों को ज़रूर दूर करेंगी। देखिए, हमेशा एनर्जीज हमारे आसपास होती हैं, हम उसे पहचान नहीं पाते। तो अब आपके अंदर वो सिक्स सेंस जागृत होने वाली है, अब आपके अंदर वो इंट्यूटिव पावर्स जागृत होने वाली हैं, जब माँ की एनर्जीज़ को आप महसूस कर पाएंगे। तो ये दिन आपके लिए बहुत ख़ास हैं। इन दिनों में पूजा अर्चना ज़रूर करें, आराधना ज़रूर करें, थोड़ी देर बैठें, मेडिटेट करें, हो सके इंट्रोस्पेक्शन करें। अगर आप ज़्यादा धूप बत्ती नहीं कर पाते हो, ज़्यादा बैठकर मंत्र जाप नहीं कर पाते हो, तो सिंपल कुछ नहीं करना, बस इमेजिन करना है। माँ को इमेजिन करके ऐसा महसूस कर सकते हैं कि वो आपके आसपास हैं। वो तो डिवाइन है, वो तो पावरफुल है, वो आपके आसपास आ जाएंगी। आपको कोई बड़े-बड़े मंत्र जाप की ज़रूरत नहीं है, कोई बड़े-बड़े तामझाम की ज़रूरत नहीं है, माँ को तो बुलाने की ज़रूरत है। अपने बच्चे की आवाज़ वो दूर से भी सुन लेती हैं। बस बुलाने की आप में क्षमता होनी चाहिए, आप इतने साफ दिल होने चाहिए, आपका दिल इस तरह से माँ को पुकारे कि माँ को आपकी आवाज़ सुननी ही पड़े, बस इतनी सी ज़रूरत है। तो आपकी वो आवाज़ ज़रूर सुनेंगी। ऐसा कभी नहीं होता कि आप उन्हें दिल से बुलाएं और वो ना आएं। कभी आपकी माँ ने आपके लिए इग्नोरेंस दिखाई है? नहीं ना। तो इस तरह से ये माँ भी कभी अपने बच्चों को इग्नोर नहीं कर सकती, ये माँ भी कभी अपने बच्चों की आवाज़ पर ना आए, ऐसा हो ही नहीं सकता। तो माँ के ये दिन आप भी उतने अच्छे से सेलिब्रेट करें। अगर आप बहुत बड़े पूजा पाठ नहीं कर सकते तो कोई बात नहीं, दिल से माँ को याद करें, उनको पुकारें, उनको अपने साथ अपने घर में प्रवेश कराएं। मैं ये कहूँगी कि अपने दिल में प्रवेश कराएं। घर में प्रवेश कराना तो आसान है, एक मूर्ति लेकर आप घर में रख सकते हो, पर दिल में प्रवेश जो हो जाता है वो कभी फिर दिल से नहीं निकलता। तो आपका जो माँ का प्रवेश है वो दिल के अंदर होना चाहिए। जब आप उनको अपने दिल में जगह देते हो तो फिर आपको किसी कठिनाई में, किसी दुख में, किसी दर्द में, किसी घबराहट में रहने की ज़रूरत नहीं रहती। फिर आपके मन से सारे डर दूर हो जाते हैं, क्योंकि आप अपने आप को जब उस डिवाइन एनर्जी को समर्पित कर देते हो तो फिर सब कुछ उसे ही करना होता है। तो माँ अपने बच्चों का तो ध्यान रखेंगी ही। उसे पता है कि ये बच्चे मुझ पर समर्पित हैं, ये बच्चे अब मेरे हैं, तो मुझे उनका ध्यान रखना है, उनका ख्याल रखना है और उनका बुरा नहीं होने देना है। तो माँ खुद सब कुछ देख लेंगी, फिर आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। पर ये विश्वास होना भी बहुत बड़ी बात है। जब आप ये विश्वास करते हो, खुद को सरेंडर कर देते हो उस डिवाइन एनर्जी के सामने, तो फिर तो बस सब कुछ माँ ही करने वाली हैं। तो आज की जो रीडिंग थी पाइल नंबर टू, अगर आपको ये रीडिंग अच्छी लगी हो तो जय माता दी कमेंट में ज़रूर लिखें और लिखें कि माँ इस बार आपकी विशेज़ को ज़रूर पूरा करेंगी और वो आपके दिल में प्रवेश ज़रूर करेंगी। आज के लिए इतना ही। अगर ये रीडिंग आपको पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कर दें, शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलें। आगे ऐसी ही रीडिंग्स मैं आपके साथ और शेयर करूंगी और आपको ब्यूटीफुल मैसेजेस देती रहूंगी। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए स्टे ब्लेस्ड, स्टे पॉजिटिव। जय माता दी।